Hello दोस्तों, आज हम आपके लेकर आ गए हैं क्लास इलेवेंथ Biology के chapter seventeen locomotion and movement के best N C E R T based M C Qs. Question one है, muscle is a tissue of which origin? A endodermal, B mesodermal, C ectodermal या फिर D both A and C. Page number two eighteen पर आपको ये लाइन मिल जाएगी जिसमें इसके बारे में N C E R T ने हमें बताया हुआ है। आपको मिलते हैं टेन सेकेंड्स। इसका आंसर है दोस्तों बी मीजोडर्मल। आपको याद रखते हैं जो हमारा मसल टिश्यू होता है वो मीजोडर्मल ओरिजिन का होता है, जो कि सबसे बीच वाली एम्ब्रियोनिक लेयर है। तो दोस्तों I hope आप इसको याद रखेंगे। क्वेश्चन टू है, the functional unit of of muscular contraction is A myofilaments, B sarcomere, C myofibrils या फिर डी मसल फाइबर्स। आपको ये page number twenty two two hundred twenty पर मिल जाएंगे। इसका आंसर आपको मार्क करना है इन टेन सेकंड्स के अंदर। तो I hope आपने इस क्वेश्चन को ट्राई किया होगा। इसका आंसर है दोस्तों बी सार्कोमियर। इसमें ए बैंड और आई बैंड्स होते हैं जो एक्टिन और मायोसिन से मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन करते हैं। क्वेश्चन थ्री है, motor unit is constituted by A motor neurons and muscle fibres, B motor neurons and sarcolemma, C myofilaments and motor neurons, D sensory neurons and muscle fibres. इसका आंसर आपको बताना है इन टेन सेकंड्स के अंदर। ये आपको page number two hundred twenty two पर अगर आप जाएंगे तो इससे एसोसिएटेड आपको लाइन मिल जाएगी। I hope आपने इस क्वेश्चन को ट्राई किया होगा। तो दोस्तों इसका आंसर है motor neurons and muscle fibres. ये आपसे पूछ भी सकते हैं या आपको ये याद रखना है। क्वेश्चन फोर है, the number of which vertebra are seven in almost all mammals? A thoracic, B lumbar, C cervical या फिर डी सैक्रल। तो ये दोस्तों स्केलेटल सिस्टम से एक क्वेश्चन है, page number two hundred twenty five पर आपको मिल जाएगा। आपको इस क्वेश्चन का आंसर अपना मार्क करके रख लेना है। तो दोस्तों I hope आपने इस क्वेश्चन को ट्राई किया होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सर्वाइकल। मैंने यहाँ पर आपको सारे वर्टिब्रा का नंबर लिख कर दे दिया है, आपको इसको याद कर लेना है क्योंकि ये बहुत आपसे पूछा जा सकता है। Question five, glenoid cavity articulates with head of A femur, B humerus, C tibia या फिर डी फिबुला। तो दोस्तों page number two hundred twenty six पर ये लाइन आपको मिल जाएगी जिस जिसमें इस डैश का आंसर आपको मिल जाएगा। इसका आंसर आपको ट्राई करना है खुद से देने का। इसका आंसर है दोस्तों बी ह्यूमरस। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि जो हमारा ह्यूमरल हेड होता है वो ग्लिनॉइड सॉकेट से आर्टिकुलेट करता है। इसका आंसर है दो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, question six, the joint found between atlas and axis is A saddle joint, B hinge joint, C pivot joint या फिर D ball and socket joint. Page number two hundred twenty seven पर आपको इनमें मिल जाएगा। जो हमारे फर्स्ट और सेकंड जो वर्टिब्रा है उनमें कौन सा जॉइंट पाया जाता है एटलस और एक्सिस के बीच में, इसका आपको आंसर बताना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी पाइवट जॉइंट। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं जो फर्स्ट और सेकंड वर्टिब्रा है उसमें पाइवट जॉइंट पाया जाता है। तो आपको ये याद रखना है, हिंज जॉइंट और नीज के बीच में पाया जाता है। क्वेश्चन सेवन है, decrease level of which hormone can cause osteoporosis? A progesterone, B L S H, C F S H या फिर डी ईस्ट्रोजन। तो दोस्तों page number two hundred twenty seven पर आपको इसका आंसर भी मिल जाएगा। इसका आंसर आपको बताना है इन टेन सेकंड्स के अंदर। I hope आपने क्वेश्चन को ट्राई किया होगा। इसका आंसर दोस्तों ईस्ट्रोजन ऑस्टियोपोरोसिस का कारण हो, होता है इसके डिक्रीज्ड लेवल्स। क्वेश्चन एट है, which is commonly called collar bone? A scapula, B clavicle, C hyoid या फिर D humerus. Page number two hundred twenty six पर आपको ये क्वेश्चन से एसोसिएटेड NCERT लाइन भी मिल जाएगी। I hope आप इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। तो दोस्तों इस इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी क्लेविकल। जो हमारी क्लेविकल बोन होती है उसको हम कॉलर बोन भी कहते हैं और ये टू इन नंबर होती है जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन नाइन है, इसका आंसर आपको कमेंट्स में करना है। Pubic symphysis contains which type of cartilage? A fibrous cartilage, B hyaline cartilage, C elastic cartilage या फिर D both B and C. तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट्स में करना है। एक और क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट्स में देना है। Thank you for watching friends. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।